Hello everyone, आज हम Class 10th का साइंस में चैप्टर फर्स्ट को पढ़ेंगे। सो फ्रेंड्स, Class 10th में साइंस का चैप्टर फर्स्ट है ये, और रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण चैप्टर का नाम है। सो फ्रेंड्स, आज हम चैप्टर फर्स्ट के नोट्स को देखेंगे और इन नोट्स को आप अच्छे से नोट करें और इन नोट्स को अपने एग्जाम टाइम में कभी भी उसको आप पढ़ सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नोट्स है और सारे नोट्स मैंने जो लिखे हैं वो सारे आपके बोर्ड एग्जाम को रिलेटेड लिखे हैं। सो फ्रेंड्स, इन सभी नोट्स को आप अच्छे से पढ़ेंगे और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। सो फ्रेंड्स, इसमें क्या है, आज चैप्टर फर्स्ट में हम रासायनिक अभिक्रिया समीकरण, इसमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसमें से दो या तीन और टॉपिक हम पढ़ेंगे। सो फ्रेंड्स, फर्स्ट टॉपिक है हमारा रासायनिक अभिक्रिया क्या है। तो रासायनिक अभिक्रिया को देखेंगे हम क्या है। रासायनिक अभिक्रिया दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर या एक से अधिक नए गुणधर्म वाले पदार्थों का जो निर्माण करते हैं वो क्या कहलाते हैं, रासायनिक अभिक्रिया कहलाते हैं। वन सेकेंड रिपीट कर रही हूँ, आप अच्छे से नोट करें उसको, ध्यान से इसको लर्न करें फ्रंट डेफिनेशन को भी। दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक या एक से अधिक नए गुणधर्म वाले पदार्थ का निर्माण करते हैं वो रासायनिक अभिक्रिया कहलाते हैं। एग्जाम्पल, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर क्या करते हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर क्या करते हैं, पानी का निर्माण करते हैं। तो दो पदार्थों से हमारा एक का निर्माण हो जाता है। तो ये हमारा एग्जाम्पल है रासायनिक अभिक्रिया का। ठीक है फ्रेंड्स, अब बात करते हैं हम अभिकारक और उत्पाद। इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर के फर्स्ट पोर्शन में ही आपको अभिकारक और उत्पाद के बारे में पूछा जाता है। तो आप सभी जब आपके स्कूल स्टार्ट हो जाएंगे, अभी तो फिलहाल लॉकडाउन की वजह से आप स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, तो स्टडी को घर बैठे अच्छे से तैयार करें। तो अभिकारक किसे कहते हैं, आपकी टीचर भी पूछेगी चैप्टर के स्टार्टिंग में अभिकारक और उत्पाद किसे कहते हैं। तो अभिकारक होते हैं ऐसे पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं, वो क्या कहलाते हैं, अभिकारक पदार्थ। और ऐसे पदार्थ जिनका निर्माण रासायनिक अभिक्रिया में होता है वो उत्पाद कहलाते हैं। जिसका रासायनिक समीकरण में जो अभिक्रिया में निर्माण होता है वो क्या कहलाते हैं, उत्पाद। और जो अभिक्रिया में भाग लेते हैं वो क्या कहलाते हैं, अभिकारक। तो इस चीज को आप ध्यान रखना, भाग लेने वाले क्या है, अभिकारक, और निर्माण जो मतलब अभिक्रिया में है पहले से ही निर्माण रासायनिक अभिक्रिया में वो उत्पाद। ठीक है फ्रेंड्स, इनका क्या है एग्जाम्पल, हाइड्रोजन ऑक्सीजन जैसे मिलकर जल में निर्माण करते हैं, वैसे ही जल में निर्माण करने के बाद जो पदार्थ हमें प्राप्त होता है वो हमारा उत्पाद कहलाता है, उससे पहले का अभिकारक। रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार, पहला पॉइंट है हमारा इसमें रासायनिक अभिक्रिया, सॉरी संयोजन अभिक्रिया। संयोजन अभिक्रिया, इस अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एक उत्पाद बनाते हैं। दो या दो से अधिक मिलकर एक उत्पाद बनाते हैं। जैसे यहाँ दो अभिकारक हैं ए प्लस बी मान लो, और कोई एक उत्पाद बना दिया दो से मिलकर, तो वो यहाँ वाला क्या हो जाएगा? उत्पाद। तो इसे क्या कहेंगे? संयोजन अभिक्रिया। देख लेते हैं एग्जाम्पल क्या है। अगर फ्रेंड्स अभी तक भी वीडियो को नहीं लाइक किया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दें। कोयले का दहन, कार्बन प्लस ओ टू क्या हो जाएगा? सी ओ टू। तो दो पदार्थों से मिलकर एक पदार्थ का हमें जो प्राप्त हुआ ये अभिकारक और ये उत्पाद। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखते हैं आगे सेकंड हमारा ऊष्मा वियोजन। ऊष्मा वियोजन क्या है? अभिकारक का ऊष्मा द्वारा किया गया वियोजन ऊष्मा वियोजन कहलाता है। जैसे C A C O three, C O C O three से हम क्या करेंगे? कैल्शियम ऑक्साइड अलग ले लेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड अलग ले लेंगे। तो इस पदार्थ से हमारे दो नए पदार्थों का निर्माण हुआ है, एक सॉलिड में और एक गैस में। ठीक है फ्रेंड्स, अब वैद्युत वियोजन क्या है? वैद्युत वियोजन वैद्युत धारा के प्रवाहित होने वाले होने के कारण होने वाला वियोजन क्या कहलाता है? वैद्युत वियोजन कहलाता है। वैद्युत वियोजन किसे कहते हैं? जिसमें आयनों को प्रदर्शित किया जाता है, पॉजिटिव देन नेगेटिव चार्जेस को। इन दोनों के चार्जेस को जो बताता है वो वैद्युत वियोजन कहलाता है। जैसे एच टू ओ यहाँ पर है, यहाँ एस पॉजिटिव हो जाएगा, ओ नेगेटिव हो जाएगा। इस टाइप से यहाँ पे हमारी इक्वेशन है टू एस टू ओ, तो हमारे यहाँ भी जो निकलेगा वो निकलेगा two S two plus O two. यहाँ पर हमारे पास चार ऑक्सीजन है, तो यहाँ सॉरी हाइड्रोजन है, तो यहाँ भी चार हाइड्रोजन होंगे। तो यहाँ दो ऑक्सीजन है तो यहाँ भी दो ऑक्सीजन होंगे। तो इस टाइप से हमारी इक्वेशन क्या है, बैलेंस भी हो जाएगी और वैद्युत वियोजन की अभिक्रिया भी हो जाएगी पॉजिटिव और नेगेटिव वैलेंसी के बीच। विस्थापन अभिक्रिया क्या है? विस्थापन अभिक्रिया है वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स आपके बोर्ड के लिए। विस्थापन अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं तथा विस्थापन अभिक्रिया को बताइए। इस टाइप से आपका क्वेश्चन आ जाता है, या और भी लैंग्वेज चेंज करके क्वेश्चन दे सकते हैं, तो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है विस्थापन अभिक्रिया। इस अभिक्रिया में अधिक क्रियाशील तत्व क्रियाशील तत्व को उसके यौगिक से विस्थापित करता है। क्रियाशील तत्व उसके यौगिक से क्या करता है, विस्थापित कर देता है। जैसे फेरिक और कॉपर सल्फेट क्या बन जाएगा, और ये वाला पॉजिटिव चार्ज है, ये नेगेटिव, तो पॉजिटिव नेगेटिव क्या हो जाएंगे, F P S O four, और ये पॉजिटिव इधर चले जाएगा सी यू, तो कॉपर एक अलग यौगिक विस्थापित हो जाएगा।
तो पॉजिटिव नेगेटिव वैलेंसी के बीच ये अभिक्रिया प्राप्त हुई है। बात करते हैं इसमें द्विविस्थापन अभिक्रिया क्या है। द्विविस्थापन अभिक्रिया, इस अभिक्रिया में उत्पादों का निर्माण दो यौगिक के बीच आयनों को आदान प्रदान करने से होता है। आयनों को आदान प्रदान करना मीन्स पॉजिटिव नेगेटिव जो चार्ज होते हैं उसको आदान प्रदान करना। जैसे यहाँ Na2CO3 एग्जाम्पल देखते हैं हम, Na2CO3 प्लस BaCl2 है, उसको हमने BaSO4 में चेंज करा, पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, ठीक है, ऐसे हमने यहाँ पे चेंज करा और ऐसे ये एक साथ, तो यहाँ पे BaSO4 बन गया और यहाँ NaCl निकल गया। यहाँ पर हमारे कितने सोडियम है, दो, तो यहाँ पर दो हो गए। दोनों इक्वेशन को बैलेंस भी कर दिया और पॉजिटिव नेगेटिव मीन्स आयनों का आदान प्रदान भी हो गया। तो उसे क्या कहते हैं, आयनों के आदान प्रदान को द्विविस्थापन अभिक्रिया। सो फ्रेंड्स, आज हमने तीन से चार जो छोटे छोटे टॉपिक्स पढ़े हैं उन सभी को आप अच्छे से क्लियर करें और कोई भी आपकी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इसको आप अच्छे से नोट करें, अच्छे से लर्न करें। आज के लिए इतना ही। Thanks For Watching.